madhya pradesh के ग्वालियर शहर के हजीरा थाना पुलिस ने 10 महीने से बहला फुसला कर अपहरण करने वाले आरोपी के चंगुल में फंसी एक नाबालिग छात्रा को मुक्त कराया है। पकड़े एक गए एक आरोपी ने जबरदस्ती नाबालिग से शादी की थी और पिछले 10 महीनों से उसके साथ लगातार दुष्कर्म कर रहा था। पिता ने हजीरा थाने में शिकायत की थी, जिसके बाद हजीरा थाना पुलिस ने आरोपी की गिरफ्तारी की है और आरोपी के खिलाफ दुष्कर्म, अपहरण और पॉस्को एक्ट के तहत कार्रवाई की है।
दरअसल हजीरा थाना क्षेत्र के गदाईपुरा में रहने वाली एक नाबालिग छात्रा को पड़ोसी सागर सेन 10 महीने पहले बहला फुसलाकर अपहरण कर कर ले गया था। वह उसे अपने साथ डबरा ले आया, जहां पर आरोपी ने उसे बंधक बनाकर जबरदस्ती उसके साथ शादी की और उसके साथ दुष्कर्म किया था। आरोपी ने दुष्कर्म का वीडियो बनाकर उसे लगातार ब्लैकमेल करते हुए अपने साथ रखा हुआ था। इसी दौरान नाबालिग के पिता ने हजीरा थाना पुलिस में शिकायत दर्ज कराई, जहां पर पुलिस को मामले की जांच के दौरान आरोपी की लोकेशन पता चली, जिसके बाद पुलिस ने डबरा में दबिश देकर आरोपी सागर सेन को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपी की निशानदेही पर नाबालिग छात्रा को भी बरामद किया है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ दुष्कर्म, अपहरण और पॉस्को एक्ट के तहत कार्रवाई की है और आरोपी को जेल भेज दिया है।
लड़की का बरामद हुई, क्या पूरा मामला है?
ये पिछले साल का मामला है। थाना हजीरा अंतर्गत गत वर्ष 7वें महीने में एक नाबालिग बालिका का अपहरण हो गया था, जिसपे कि थाना हजीरा में अपराध पंजीबद्ध करके इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा था। इसमें आरोपी की अरेस्टिंग की गई है और बालिका के मिलने के बाद उसके कथनों के आधार पर धारा 376 भारतीय दंड विधान का इजाफा किया गया है। और ये आरोपी जो है ये गिरफ्तार पूर्व में नहीं हो पा रहा था, तो इसके ऊपर 5000 रुपये का इनाम भी घोषित किया गया था। अब आरोपी को गिरफ्तार करके जुडिशियल रिमांड पे भेज दिया गया है और प्रकरण में फर्दर इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है।
वॉइस ऑफ राइट्स के लिए ग्वालियर से सागर शर्मा की रिपोर्ट।